किस की शिकायत किस के पापा तक जाने वाली है? और अरजुन सुराक्षी की शिकायत किस के पापा तक पहुंचते ही बच सकती है इन दोनों में से एक की बैंड पर अर्जुन सुनाश्य की पापा के पास रेजिस्टर होने जा रहे इस कंप्लेंट का सबसे बड़ा ट्विस्ट तो ये है कि इनकी ये कंप्लेंट अपने खामोश वाले अंदास के लिए फेमस शत्रुगन सिना के पास नहीं बल्कि किसी और के पास जा रही है और अपने नहीं बलकि गलती से अर्जुन कपूर के डैड को पापा बोलने की ये मिस्टेक बनाने जा रही है आज की सबसे इंट्रेस्टिंग और जूसी स्टोरी क्योंकि किसी अपकमिंग फिल्म के टॉप आक्टर्स के बीच लिंक अप के किससे तो आम बात है पर अगर स्लिप आफ टंग के चलते अपने को स्टार के फादर को पापा बुलाना काफी है एक नया फसाना बनाने के लिए और आप खुदी देख लिजे कि अर्जुन सुनाक्षी के बीच की तू-तू-में में अब कैसे बॉनी कपूर तक जाने वाली है पर नोग जोग चल रही थी कि अर्जुन सुनाक्षी के साथ नहीं बलकी मनोज बाशपाई के साथ फिल्म प्रोमोशन करना चाहते थे बस यही बात जब आगे बढ़ी तो होने लगी पापा को कंप्लेंट करने की बात लेकिन इस पूरे किस्से को अगर बिना कॉंटेक्स के कोई सुने तो यही समझेगा कि मॉम डाट तक तो बात दभी जाती है जब साथ में लाइफ बिताने का इरादा पका होता है ऐसे में अब आप ही बताईए कि अगर अरजुन सुनाक्षी की सिर्फ इतनी बात सुनेगा तो यही समझेगा ना कि कहीं ये दोस्ती रिष्टेदारी में तो नहीं बदलने वाली पर यहां तो दोस्ती के रिष्टे में एक अलग ही पेंच था और वो था अरजुन की शिकायत का पेंच जो सुनाक्षी ने जाहिर किया तेवर के प्रोड्यूसर और अरजुन के पापा को ही कंप्लेंट करने की बात कहकर वेल अब ये देखने का इंतिजार सब को रहेगा कि जब अरजुन की शिरारत को लेकर सुनाक्षी की ये कंप्लेंट अरजुन के फादर तक जाएगी तो वो प्रिंसिपल बनकर अरजुन की बैंड बजाते हैं या नहीं मैं पापा से आज ही बात करूँगी पूर इलिका शिवास्तवा दू मुबाइ